अब लार्ज नंबर्स को अगर प्रैक्टिस में लेना है, कई बार ऐसी सिचुएशंस आ जाती हैं हमारे पास में कि छोटे नंबर से काम नहीं चलता है, हमको बड़ा नंबर चाहिए, और कभी-कभी बड़े नंबर से काम नहीं चलता है, छोटा नंबर चाहिए। तो ये कन्वर्शंस आपको अच्छे से याद रखने के हैं, क्योंकि कई क्वेश्चंस के अंदर इसका हम यूज करेंगे। 10 millimetre is equal to 1 centimetre. आप अगर अपनी स्केल देखोगे, स्केल के अंदर इंच वाले भी स्केल होती है और नीचे सेंटीमीटर वाली स्केल होती है। तो जो थोड़ी सी बड़ी वाली है वो इंच में है और नीचे वाली जो छोटे-छोटे वो, अ, डिविजन्स रहते हैं वो सेंटीमीटर के अंदर। और एक सेंटीमीटर को भी 10 इक्वल पार्ट्स में, बहुत छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, वो हर पार्ट मिलीमीटर है। तो 10 मिलीमीटर ब-, अ, मिलके ये एक सेंटीमीटर बनते हैं। फिर 1 मिलीमीटर अगर अपन देखें तो one meet-, sorry, 1 metre is equal to 100 centimetre होते हैं, लेकिन एक सेंटीमीटर 10 मिलीमीटर के बराबर, तो इसको 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो वन था-, 1000 मिलीमीटर के बराबर हो जाएगा। ऐसे ही जब हम रोड में या हाईवे में जाते हैं तो वहाँ पे किलोमीटर्स के अंदर हम डिस्टेंस को मेजर करते हैं, लेकिन जब पैदल चलेंगे तो हम मीटर्स में मेजर करते हैं। तो यहाँ पे किलोमीटर और मीटर्स का क्या रिलेशन है? 1 kilometre is equal to 1000 metre. अगर इसी को मिलीमीटर और सेंटीमीटर में कन्वर्ट करें तो 1 किलोमीटर ये 1000 मीटर के बराबर, लेकिन एक मीटर, एक मीटर 100 सेंटीमीटर के बराबर था, तो दिस इज 1000 मीटर। और अगर मिलीमीटर में कन्वर्ट करें तो 100 सेंटीमीटर और इनटू 10 मतलब 1000 मिलीमीटर। तो इस 1000 को एक बार 1000 से और मल्टीप्लाई करेंगे, then we will get that many millimetres. ऐसे ही अगर हम सब्जी खरीदने जाते हैं तो किलो में खरीदते हैं, लेकिन सोना खरीदने जाते हैं तो किलो में नहीं खरीदते। हमको छोटी यूनिट चाहिए तो 1 ग्राम ये एक हज़ार मिलीग्राम के बराबर होगा। और एक kilogram this will be equal to one thousand grams. तो ये हमें याद रखने का है। इसी तरह से जब हम दूध वाले से दूध लेते हैं तो हम बोलते हैं एक लीटर दूध दो, लेकिन जब बहुत कम क्वांटिटी में कोई सी चीज़ लेनी होती है तो वो किलोज या लीटर्स के अंदर नहीं होती है। तो ये कन्वर्शन भी याद रखना है, one litre is equal to one thousand millilitre. ये कन्वर्शंस आपको हमेशा आगे काम आने वाले हैं, आपको हमेशा याद रखना चाहिए।